उत्तर प्रदेश में पंचायत चुनाव की सरगर्मिया तेज हो गई है पंचायत के पांच साल का कारिकाल भी अब पूरा हो चुका है गाउं में जिला पंचायत सदस्य और प्रधान जी द्वारा कितना विकास कराया गया है जनता इस बार इन सब चीजों को ध्यान में रखकर वोटिंग करेगी कौशामभी जिले की अगर बात की जाये तो यह जिला प्रदेश के सबसे पिछडे जिलों में शुमार है जिले में बिजली, पानी और सड़क की समस्या सबसे प्रमुक्र कौशामभी जिले में कुल मतदाताओं की अगर हम बात करें तो यहां कुल 11,8547 मतदाता है जिनमें 9,93,149 पुरुष, 9,1508 महिला और 17,3 जेंडर मतदाता है आज हम बात कर रहे हैं मंझनपूर तहसील के रहीमपूर मौलानी गाउं जहां विकास कारी के नाम पर केवल रूपियों का बंदर बाट किया गया इस गाउं की गलियां आज भी नालियों के गंदे पानी से भरी हुई है लोगों को इन गलियों से आने जाने में भारी दिक्कतों का सामना करना पर रहा है ग्राम प्रधान द्वारा गाउं में कितना विकास कराए गया है इस बारे में पूछने पर तारा बानों ने बताया कि गाउं में कुछ भी विकास नहीं कराए गया है साप सफाई की विवस्था कहीं नहीं है सफाई कर्मी तो गाउं में आता है लेकिन सफाई सिर्फ नाम मात्र की ही होती है जिसके कारण गंदी नालियों का पानी सडकों में भर जाता है जिला पंचायत के पांच सालों का कारेकाल बेहत उठापटक वाला रहा यहां सबसे जादा काम अबधरानी ने किया उन्होंने सडक बिजली पर विशेश ध्यान दिया नहीं रह पाई और उसके बाद उन्होंने यह कहते हुए अपने पस से इस्तिफदे दिया कि अधिकारी उनका शहयोग नहीं कर रहे हैं लिहाजा कोई विकासकार संपाधित नहीं करा पा रहे हैं उसके बाद फिर कारवाग के रूप में डीयम रहे और लगातार डीयम के बाद सीडियो सीडियो के बाद फिर दूसरे डीयम आये वो यहां रहे है उसके बाद फिर अवदरानी जी हमारे यहां जिला पंचायत अधिच बनी और यह तीसरी थी और इन्हों तकरीबन एक साल चार वहिने तक अपना कारकाल किया इस दरान उन्हों जो हम ये कहेंगे सबसे ज्यादा विकास कार कस संचैलित करा पाई तो ओदरानी करा पाई यहां ग्रामिलों को यही नहीं मालूम कि जिला पंचायत में क्या-क्या विकास कारे कराया जाते हैं गाउं में आज भी पीने के पानी के लिए ग्रामिलों को काफी परिशानियों का सामना करना पड़ता है जिलापंचयत सदस्ते ने उनके गाउं या आजपास के खेत्रों में कोई विविकास कारिया नहीं कराया है जिसकी वज़ा से आज भी पानी के लिए किलते हैं और साब सफाई में तो एक दंबाय तीछे है यहां सडके 20 साल पहले जिला पंचायत द्वारा बनवाई गई थी लेकिन उसके बाद से आज तक इन सडकों का मरमती करना होने से सडकों में बड़े बड़े गड़े हो गए हैं जिसके कारण लोगों को आने जाने में भारी दिक्कतों का सामना करना पड़ता है यहां तक कि लोगों को साइकल से चलने में भी कई दुश्वारियों का सामना करना पड़ रहा है इस बार जिला पंचायत देखा जाए तो पहले के मुकाबले काफी खराब था इस पंचवर्सी में वरोबर सडके भी नहीं बनाई गई ना कुछ ना कुछ जादा विकास हुगा नहीं इ पंचायत चुनाव को लेकर जिला पंचायत ती राज अधिकारी के मुताविक परसीमन का काम जिले में पूरा कर लिया गया है पिछली बार की तुल्ला में इस बार जिला पंचायत की तीन, छेत्र पंचायत की पंचान्यवे और ग्राम पंचायत की 47 सीटे कम हुई है क्योंकि जिले में मंझहनपुर को नगर पालिका और तीन अन्य नगर पंचायतों का गठन किया गया है इस बार 26 जिला पंचायत सदस से 451 ग्राम प्रधान और 654 छेतर पंचायत सदस्तियों के सीटों पर चुनाव कराया जाएगा इस समय उमीदवारों के दिमाग में केवल अरच्छन को लेकर ही सवाल उठा जिसका वो जबाब जानना चाहते हैं कि आखिर के सीट को इस समय आने के बाद ही पता चल पाइगा लेकिन आगर बात करें तो कुसांबी का पाईसीमन का दिया गया है यहां पाईसीमन के से बात 45 छेतर पंचायत की सीटों पाचुना होना है जिसके लिए प्रसाशन ने अपनी कमर कस लिए सतिन खरे इटी विभारत को शंबी